नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको कल बताया था कि 42,152 के ऊपर यहाँ पे कॉल ले लेनी है 42,000 सी और यहाँ पर आपको 42,460, 42,500 फाइनली टारगेट मिल जाएगा। और ये हमें मिला भी 42,150 से लेकर 42,500 तक हमें मिला 350 पॉइंट का प्रॉफिट। अगर इसमें से हम कोई 15 मिनट की कैंडल वगैरह भी निकाल दें तब भी हमें लगभग कम से कम 300 पॉइंट का प्रॉफिट तो मिल ही गया। उसके बाद अगर देखें, ये ये भी मैं दिखाता हूँ 50 मिनट की कैंडल कहाँ क्लोज हुई थी। देखिए पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल्स ये जो क्लोज हुई थी ये हुई थी यहाँ। ये कौन सा लेवल था? बयालीस तीन सौ। अगर बयालीस तीन सौ से बयालीस पाँच सौ भी मैं लगाऊं तो फिर भी हमें 200 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ से हुआ। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं निफ्टी पे। तो निफ्टी पे हमने क्या किया, तो निफ्टी में देखिए सत्रह आठ सौ तीस इसके ऊपर कहा था बाय करने को। अगर हम 50 मिनट की कैंडल को माइनस भी कर दें तो लगभग सत्रह नौ सौ से हमें ये ट्रेड मिली है और सत्रह नौ सौ से हमें क्या मिला, सत्रह नौ सौ अस्सी, जो मैंने ये टारगेट दिया था। और फिर उसके नीचे मैंने कहा था यहाँ पुट ले लेना और यहाँ पर 50 मिनट की एक भी कैंडल ऊपर क्लोज हो जाए तो निकल जाना। तो ये क्लोज हो गई थी सिर्फ 20 पॉइंट ऊपर, तो ये 20 पॉइंट का हमें यहाँ पे लॉस हुआ। और यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें हुआ लगभग, अगर यहाँ से भी लगाएं तो ये हुआ हमें 80 पॉइंट का प्रॉफिट। और इसमें कुल मिलाकर क्या हुआ, 60 पॉइंट का प्रॉफिट हमें सीधा सीधा यहाँ भी हुआ। आज लाइव भी मैंने कहा था कि अगर सत्रह नौ सौ अस्सी के ऊपर कोई 50 मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो यहाँ पे कॉल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सुबह कॉल भी दिलवाई थी और ऊपर जो टारगेट हुआ, हिट हुआ, वो हुआ हमें 18,068। तो यहाँ से भी हमें लगभग अगर लगाएं तो चालीस साठ मतलब लगभग आपको 80 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पर। तो इस तरह से साठ और एटी वन फोर्टी पॉइंट का प्रॉफिट। अगर इसमें से और भी हम माइनस कर दे कोई इधर उधर का लॉस तो 100 पॉइंट का प्रॉफिट हमें कम से कम इसमें भी हुआ। तो इस तरह से इस चैनल को आप अगर डेली देखेंगे तो आपको डेली इसी तरह के प्रॉफिट होंगे। और जिन्होंने अभी तक इस सारी वीडियोस को मिस किया है और इतने प्रॉफिट को मिस किया है तो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी हम ढेर सारी नॉलेज देते रहते हैं। और उसके साथ साथ हमारी कोशिश होती है कि उसके दौरान भी अगर कोई अनप्रडिक्टेबल कोई मूवमेंट आए निफ्टी में या बैंक निफ्टी में, तो उसके बारे में भी हम जल्दी वहाँ पे बता देते हैं और फिर हम वहाँ से आगे गाइड भी कर देते हैं। और नीचे डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं, वहाँ से अपना डीमैट अकाउंट खोलिए। फ़ायदा आपको ये है कि वहाँ से एक तो फ्री में खुलेगा, दूसरा वो सारी बड़ी बड़ी कंपनीज के लिंक है। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं बैंक निफ्टी पर कि अब हमने बैंक निफ्टी पे क्या करना है। देखिए बैंक निफ्टी अब 50 एमा के ऊपर क्लोज हुई है, 50 एमा के ऊपर तो क्लोज हुई हुई है। उसके अलावा इसने एक और बढ़िया काम किया है, वो काम ये किया है कि इसके ऊपर क्लोजिंग दी है। ये है बयालीस छः सौ तीस। अगर मैं इसका हाई लगाऊं इस कैंडल का, ये कौन सी कैंडल है? ये कैंडल है 17 नवंबर की। 17 नवंबर का हाई क्या है? बयालीस छः सौ तीस। और इन कैंडल्स की एवरेज भी निकालूं तो निकलता है बयालीस छः सौ पाँच, जो मैंने ये लगाया भी हुआ है। तो ध्यान से इस चीज़ को समझना। और ये वही लेवल है जहाँ से मैं कह रहा था कि यहाँ से घूम के फिर इसके ऊपर पहले ब्रेकआउट आया था, पहले भी ब्रेकआउट यहीं से आया था बैंक निफ्टी में। अब फिर वहीं पर इसने क्लोजिंग दी है। बड़ा क्रूशियल लेवल है जहाँ पर इसने क्लोजिंग दी। अब आगे क्या, आगे ये है कि आगे है ट्वेंटी एमा। ये ट्वेंटी एमा कहाँ पे है? वो है forty two thousand nine hundred six पर। यहाँ, यहाँ पे क्या है? बयालीस नौ सौ छः। अब मेरी कैलकुलेशन ये कहती है कि यहाँ पे गैप अप ओपनिंग होनी चाहिए बिल्कुल एग्जैक्टली यहाँ पे, फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी और उसके बाद फिर एक डिप लगेगा 42,460। तो बयालीस नौ सौ छः एक काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। और अब हमने करना क्या, अब मैं आपको बताता हूँ हमने करना क्या है। करने में ये है कि अगर तो गैप अप ओपनिंग हो जाए यहाँ पे सीधा इसके ऊपर तरतालीस एक सौ चालीस, तरतालीस एक सौ पचास के ऊपर, तो हमें 43,000 की कॉल लेनी चाहिए और नीचे जो स्टॉप लॉस रखना चाहिए वो हमारा होना चाहिए बयालीस आठ सौ का। क्यों? क्योंकि ये ट्वेंटी एम ए के नीचे, मैं थोड़ा साफ कर देता हूँ, क्योंकि ट्वेंटी एम ए के नीचे वाला ये वाला स्टॉप लॉस हमारा होना चाहिए। और वैसे भी ये लास्ट कैंडल जो बनी हुई है यहाँ पे बयालीस आठ सौ का ही लो लगाया हुआ है, मतलब यहाँ पे हमारा ये स्टॉप लॉस बयालीस आठ सौ होना चाहिए, बयालीस आठ सौ, forty two thousand eight hundred. और यहाँ से हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो टारगेट मिलेंगे वो मिलेंगे forty three thousand three forty और forty three thousand four one five, ये हमारे टारगेट होंगे। अब सवाल आता है कि अब हमने अगर कोई डिप लगे फिर हमने क्या करना। देखिए अगर तो सीधा सीधा है, अगर ट्वेंटी एम ए पे मार्केट खुलती है तो कुछ नहीं करना, यहाँ पे सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग आएगी और मार्केट डिप मारेगी।
हमने सिर्फ जो डिप बाय करना है अब वो हमने करना है 50 एमा वाला ही। 50 एमा आएगा 42,152 पे, तो यहाँ पे हमने कॉल बाय कर लेनी है, यहाँ पे कॉल बाय करनी है और ये नीचे स्टॉप लॉस यहाँ पे रहेगा, ये वाला तकरीबन 42,000 का हमारा स्टॉप। तो सिंपल सी ट्रेड दे दी है। अगर तो यहाँ खुले तो यहाँ से हमारा प्रॉफिट बुकिंग आएगी और यहाँ पे हमने कॉल बाय करनी है। दूसरा ऊपर बयालीस एक सौ चालीस, ये मैंने बयालीस एक सौ चालीस का निकाला, ये भी मैं बता देता हूँ। ये देखिए इस लेवल पे, ये देखिए यहाँ, यहाँ बार बार रेजिस्टेंस लिया है। किस किन कितने दिनों में, एक दो तीन, तीन दिन का ये रेजिस्टेंस है बयालीस एक सौ सैंतीस। तभी मैंने कहा है कि इसके ऊपर ऊपर आपने कॉल लेनी है। वैसे ये बयालीस एक सौ चालीस, बयालीस एक सौ पचास मान कर ही चलो तो बयालीस एक सौ पचास के ऊपर ही आपने पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज हो तभी ये बाय करना है। वैसे हमारे एक दर्शक पूछ रहे थे कि पाँच पाँच मिनट का कोई और ऑप्शन हो तो बता दो। तो सर अगर पाँच पाँच मिनट का ऑप्शन नहीं रखना तो आप सीधा भी कॉल ले सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। बस ये है कि तब आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे बयालीस एक सौ सैंतीस के नीचे आए तो निकल जाना। तो बयालीस एक सौ सैंतीस के नीचे हम पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल इसलिए कह देते हैं कि थोड़ा सा ना स्टेबल हो जाती है मार्केट, हमें कंफर्मेशन से मिल जाती है और कुछ नहीं है। अगर नहीं ले पाँच पाँच मिनट की वेट करनी ना करो तो साथ के साथ ले लो, जैसे ही बयालीस एक सौ सैंतीस के नीचे जाए तो अपना निकल जाओ। ये होता क्या है कई बार ना ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, बयालीस एक सौ सैंतीस से बयालीस एक सौ साठ, फिर बयालीस एक सौ बीस, फिर बयालीस एक सौ साठ भी। अगर ऐसा हो तो पंद्रह मिनट की कैंडल को क्लोज होने दो। अगर ऐसा ना हो, सीधे ही रेलगाड़ी की तरह सीधे ही ट्रेन जा रही है तो आप उस ट्रेन को पकड़ भी सकते हैं। तो उसके बाद बयालीस एक सौ सैंतीस के नीचे आते ही निकल जाना आप। ऊपर आ, आता है तो फिर अगर बार बार ऐसे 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 कर रहा है तो प-, फिर पाँच पाँच मिनट की कैंडल को क्लोज होने दो। सीधा सा हिसाब है। हमारा मकसद है उस लेवल, उस इसको, हमारा मकसद है इसका, और कुछ नहीं है, और कोई मकसद नहीं होता। बस ये होता है कि जो हमें जो देख रहे हैं ज़्यादातर दर्शक बिगनर हैं, तो बिगनर को हम ये कहते हैं कि चलो पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होने दो, उन्हें पता चलता है हाँ सस्टेन होगी। जिसे एक्सपीरियंस है बीस साल का, पच्चीस साल का, उसे पता है सस्टेन है तो ले लो, इसमें कोई चक्कर वाला काम नहीं है। तो आइए उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम निफ्टी पर कि निफ्टी में हमने क्या करना है। और सॉरी एक चीज़ रह गई आपको वो भी बता देते हैं, ये कि पुट कहाँ लेनी है। पुट आपने सिर्फ तभी लेनी है अगर 41,318 टूटे, इसे टूटने पर ही इसके नीचे ही आपने पुट लेनी है 41,600 की। और यहाँ जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा इकतालीस छः सौ का। 41,600 का एसएल के साथ आपने ये पुट लेनी है। इसमें भी वही पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल, बाकी आपको अगर एक्सपीरियंस है तो सीधी अगर डाउनवर्ड गिरती है मार्केट तो आप यहीं पर ही पुट इनिशिएट कर सकते हैं। सिंपल सी बात, जिनके पास स्टॉप जिनके पास कैश कम है, कैपिटल कम है, वो इसका स्टॉप लॉस रखें 41,415 का। जिनके पास ज़्यादा है कैपिटल तो वो 41,600 का स्टॉप लॉस रखना। बाकी मैंने आपको बता दिया डिप 50 एम तक का बाय करना है, उसका स्टॉप लॉस 50 एम है। और ऊपर वो आपको मैंने पूरी अच्छी तरह समझा दिया कि कहाँ पर आपने कॉल बाय करनी है और कैसे कहाँ पे आपने प्रॉफिट बुक करना है। ऊपर के लेवल अगर आप जानना चाहते हैं तो वो भी बता देते हैं कि 43,405 के ऊपर आपके जो टारगेट रहेंगे, ये मेरे आ, मैंने बताना भूल गया, ये भी बता देता हूँ 43,543, 43,613। और याद रखिए 43,613 के ऊपर भी एक बड़ा ब्रेकआउट है जो आपको लेकर जाएगा 43,736, 43,899, 44,000 और फिर आप हमारा आ जाएगा ऑल टाइम हाई 44,170। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं निफ्टी की ओर कि निफ्टी में हमने क्या करना। तो सबसे पहले ये देखिए ऑप्शन चेन पे आते हैं। तो ऑप्शन चेन हमें क्या कह रही है, ये देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ पर भी कॉल राइटर निकला है। ये कौन सा लेवल है, 18,000। 18,000 पर कॉल राइटर निकल गया है। इवन अठारह एक सौ पर भी कॉल राइटर निकल रहा निकल रहा गया है। और ध्यान रहे कि अठारह एक सौ के ऊपर मार्केट क्लोज नहीं हुई, फिर भी कॉल राइटर निकला है। मतलब अब कॉल राइटर को पता है कि एक रिवर्सल काफ़ी बड़ा आ गया है, तो जब बड़ा रिवर्सल आता है फिर उसमें गिरावट के चांसेस कम होते हैं। और कुछ और चीज़ें भी मैं बताता हूँ आपको आगे चलकर। अठारह चार सौ जो है ये देखिए, वहाँ पर भी कॉल राइटर निकल गया, मतलब एक लाख उनानवे हज़ार के आसपास। और ऊपर अठारह पाँच सौ पर अब कॉल राइटर नज़र आ रहा है, मतलब अठारह पाँच सौ एक मजबूत रेजिस्टेंस है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। और नीचे 18,000 पर सबसे ज़्यादा पुट राइटर आ चुका है और sixty nine lakh fifty eight thousand put writer यहाँ पे खड़ा है। अब हम आगे आते हैं वर्ल्ड मार्केट पर। देखिए वर्ल्ड मार्केट सारी पॉजिटिव है, हमारी मार्केट ही नीचे। और मैंने आपको बताया भी था कि कोविड का जब से वो भनक लगी थी कि वहाँ पे काफ़ी कुछ हो रहा है, और मैंने आपको वो वीडियोस भी दिखाई थी और काफ़ी कुछ मीडिया में भी आ रहा है, सभी जगह बताया जा रहा है कि जो कोविड की वजह से जो माहौल बना है, क्योंकि यूएस, जापान, दक्षिण कोरिया वहाँ पे कोविड फैला, चाइना में फैला, उसके बाद हमारे देश में भी इक्का दुक्का केसेस आए, पर हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। बाकी ये चीज़ भी मैंने आपको बताई थी कि जो हमारी मार्केट गिरी है वो कोविड की वजह से तो गिरी है, पर ये होता है कि ये एक बहाना भी था, कोविड का की वजह से गिरना एक बहाना, क्योंकि मार्केट एक बहाना ढूंढ रही थी, मार्केट काफ़ी ऊपर जा चुकी थी। और आपको मैंने एक चीज़ समझाई थी कि मार्केट का एक स्वभाव होता है, मार्केट का क्या स्वभाव होता है, एक नेचर होती है कि उसने ऐसे ऐसे ऐसे, ये देखिए ऊपर गई, डिप लगाया, डिप लगा के फिर जो पिछला वाला हाई होता है उसे क्रॉस करती है, फिर उसके बाद नीचे जाती है। नीचे कहाँ जाएगी, जहाँ पे पहले वाला डिप ब्रेकआउट आया होता है वहाँ तक जाती है। जैसे आज आपने देखा बैंक निफ्टी में, मैंने आपको परसों बताया था ना कि अब अब यहाँ से वापस होनी चाहिए, पता नहीं क्यों यहाँ पे क्लोज हो गई है, यहाँ से वो वही हुआ, आज वापस होगी ऊपर की तरफ। तो मतलब ये वाले ऐसे ऐसे लेवल बनते जाते हैं और ऐसे ऐसे जाती रहती है। और इस मोड़ पे उसे मार्केट कोई ना कोई बहाना चाहिए। बहाना क्या मिला? कोविड। हालांकि कोविड इतना कोई बड़ा फैला फूला नहीं है हमारे इंडिया में, कुछ नहीं है। हाँ, एक दो मीटिंग्स हुई हैं, एक प्रधानमंत्री जी ने जो पहली मीटिंग ली है तब आ, मार्केट गिरी, फिर दूसरी सीसीए की मीटिंग हुई तब मार्केट गिरी कि शायद मार्केट लगा कहीं कुछ हो ना जाए, तो वो लॉकडाउन के डर से ही गिर गई वैसे। और जब अब मार्केट को लगा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि सीसीए की मीटिंग जो ख़त्म हुई है फ्राइडे की शाम को, उसमें कुछ निकल के बाहर नहीं आया, कोई ऐसी घबराने वाली बात ये थी कि जो पहले हम कर रहे थे वैसे ही आपने प्रिकॉशन रखने हैं, जैसे मास्क पहनो, भीड़ भड़क्के में मत जाओ और दूर रहो एक दूसरे से थोड़ा थोड़ा कि दो फुट की दूरी, बस ये सिंपल चीज़ें हैं और कोई ख़ास बातें इसमें निकल के नहीं आई। और यही कारण था कि पीवीआर, इंडियन होटल सबसे ज़्यादा गिरे थे इस गिरावट में। तो ये चीज़ आपको समझानी बहुत ज़रूरी थी कि मार्केट कोई ना कोई बहाना ढूंढती है गिरने का, क्योंकि वैसे तो गिरती नहीं, अगर बिना बहाने के गिरती तो ये रास्ते में रुक जाती, यहाँ ना आती। मार्केट चाहती है मैं अपना टारगेट पूरा करूँ, तो इसीलिए वो एक बहाना ढूंढती रहती है कि कब बहाना मिले और मैं गिरूं। जब थोड़ा सा बहाना मिला तो धार से नीचे। अब क्योंकि लोगों को पता चल गया, आपने देखा होगा कल भी म्यूचुअल फंडों ने जो फ्राइडे को जो बाइंग की है कैश में, वो की है तीन हज़ार तीन सौ करोड़ के ऊपर की। ये मतलब कि इतनी भारी गिरावट में ज़बरदस्त बाइंग है। इससे पता चलता है कि लोगों का कितना ज़्यादा विश्वास है मार्केट में, और उन्होंने अपनी जो सिप है, हालांकि लोगों की सिप जो महीना भर चलती है, दस दस तारीख को, एक एक तारीख को, तो लोगों ने बिना महीने के भी सीधे ही वन टाइम इन्वेस्टमेंट में भी सिप बाई बाय की है म्यूचुअल फंड के थ्रू और मार्केट को बाय किया है। तो इससे पता चलता है कि उस गिरावट को भारी भरकम पैसे से खरीदा गया हमारे इंडिया के अंदर, उसका फ़ायदा उठाया गया उस गिरावट को। तो ये सारा मामला है। बाकी वर्ल्ड मार्केट सारी पॉजिटिव है, इसलिए घबराने की ज़रूरत है नहीं। वैसे भी वर्ल्ड मार्केट सारी बंद है तो उसमें तो वैसे भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। यही कारण है कि हमारी मार्केट बड़ी खुल के भागी है, क्योंकि अब डाउ बंद है, नहीं तो डाउ ही सबसे ज़्यादा तंग करता है। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं क्रूड पे। क्रूड देख लें तो ये बढ़ गया है। ये बैंक निफ्टी के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि रशिया ने जो एक धमकी दी है कि मैं अपना प्रोडक्शन कम कर दूंगा, इससे महंगाई, क्रूड महंगा हो गया, क्योंकि वो जो प्राइस कैप लगा है उसकी वजह से काफ़ी मुश्किलें आ रही हैं, क्योंकि जहाज़ इधर से उधर नहीं जा रहे, इंश्योरेंस बंद कर दी उन्होंने जहाज़ों की। तो इस वजह से एक डर भी क्रिएट हो गया है कि अगर रशिया को कोई तेल लेकर जाएगा, अगर किसी ने उस जहाज़ को उड़ा दिया तो उसकी इंश्योरेंस नहीं होगी। तो उस नुकसान से डर के मारे जो कंपनीज़ हैं वो अब रशिया से क्रूड नहीं बाय कर रही। हालांकि हमारी इंडियन कंपनीज़ भी जो जा रही हैं वो भी डर रही हैं कि कहीं कोई शरारत ना कर दे, वरना क्या होता है कि पूरे वर्ल्ड में एक समझौता है कि जो भी तेल किसी का जहाज़ का जो जाता है इधर से उधर तो उस वो इंश्योरेंस होता है। बड़ी बड़ी कंपनीज है जो इंश्योरेंस करती है, वो बड़ी सारी कंपनीज वेस्टर्न कंपनीज है ज़्यादातर। तो उन्होंने इस बार इंश्योरेंस नहीं किया, उन्होंने कह दिया कि हमारा कोई इंश्योरेंस नहीं है कि कोई किसी का तेल का जहाज़ कुछ भी हो जाए, कोई नुकसान हो जाए तो हम उसका इंश्योरेंस नहीं देंगे, जो रशिया से तेल लेकर आएगा खासकर, बाकियों का नहीं, जो यूएसए लेकर आते हैं उसका तो इंश्योरेंस चल रहा है, जो रशिया से लेकर आते हैं उनका इंश्योरेंस नहीं। तो उसके आगे हम आगे बताते हैं, ये इंडिया विक्स ये 16 के आसपास घूम रहा है और, और जहाँ तक 10 ईयर बॉन्ड यील्ड है ये हल्की हल्की अप हो रही है और ये भी ठीक नहीं है हमारी मार्केट के लिए। डॉलर इंडेक्स 104 पे खड़ा, ये ठीक है। और पुट कॉल रेशियो देखिए, ये देखिए 0.84। अब जो चीज़ बाइंग हुई है, क्यों हुई है कि 0.60 काफ़ी नीचे थी पुट कॉल रेशियो, जो मैंने आपको फ्राइडे में बताई थी और मंडे के लिए जो वीडियो बनाई थी उसमें भी बताया था कि पुट कॉल रेशियो काफ़ी नीचे है। तो इस पुट कॉल रेशियो पे बाय करना एक फ़ायदेमंद चीज़ होती है। तो बस यही इसका मकसद होता है और कुछ नहीं पुट कॉल रेशियो का इससे ज़्यादा। तो अब हम आते हैं निफ्टी पर कि निफ्टी में क्या, तो निफ्टी में देखिए, निफ्टी का आज एक देखिए एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट लेवल था, बड़ा ही इम्पोर्टेंट लेवल जो ये बनता था, ये था 18,096। और दूसरा टारगेट मेरे हिसाब से ये था कि आज ये 50 एम आर टच होना चाहिए, पर ये रास्ते में ही घूम गई, <laughs> यू टर्न ले ली। काफ़ी हैरान किया मार्केट ने आज मार्केट क्लोज होते वक्त। ऐसा था कि ये कम से कम इसको तो टच करेगी 18,096, जो इसका रूल है कि बराबर बराबर <laughs> वहाँ पे क्लोजिंग होती है, तो वो नहीं हुई। दूसरा ये था कि चलो 50 एम आर तक भागेगी, तो वो भी नहीं हुई। मतलब इसके दो मकसद अधूरे रह गए हैं। तो ये देखने वाली बात होगी कल 18,096 क्लोज हो, टच होता है और उसके बाद 50 एम आर टच होता है या नहीं। मेरे हिसाब से जिस हिसाब से ये एम अधूरा रह गया तो मार्केट गैप अप खुलनी चाहिए और डायरेक्टली 50 एम आर पे खुल जाए तो कोई बड़ी हैरानी वाली बात नहीं होगी। पर हमने ट्रेड कैसे करना है, देखिए सीधी सी बात है। अभी जैसे मैंने कहा 50 एम आर पे खुल जाए, अगर यहाँ पे खुलती है तो बिल्कुल कुछ भी बाय नहीं करना। जिन्होंने तो कॉल को होल्ड किया वो बस अपना प्रॉफिट बुक कर लेना 18,160, 166 के आसपास। वैसे भी यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है जो है तकरीबन तकरीबन 18,185 पे। यहाँ पे वैसे भी रेजिस्टेंस है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस इस लाइन पे, तो इसका आपने ध्यान रख। तो हमने अब कॉल कहाँ कहाँ बाय करनी है, सीधा सा एक क्वेश्चन है वो मैं आपको बताता हूँ। एक तो आपने कॉल बाय करनी है अगर तो मार्केट फ्लैट खुली और 18,096 इसको क्रॉस करके यहाँ पे पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल्स बनाती है तो बाय करना, और जैसे ही इसके नीचे फिर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होती हैं तो निकल जाना। सीधा सा हिसाब है, क्योंकि ये लेवल है ब्रेकआउट लेवल और इससे पहले भी इसके ऊपर ब्रेकआउट था आया था और अब भी ये ब्रेकआउट लेवल है। उसके ऊपर जो आपको टारगेट मिलना चाहिए, पहला टारगेट होगा 18,125, 18,150, 166, मतलब 50 एमा फाइनली टारगेट। अब दोबारा कॉल कहाँ इनिशिएट करनी है, वो लेवल होगा आपका ये वाला, ये 18,250। वो क्यों? क्योंकि यहाँ पर 50 एमा भी होगा और उसके साथ साथ, अ, 50 डेमा भी ये इसी एरिया में होगा। यहाँ पे मेरे पास अब यहाँ पे है नहीं, तो आपने क्या करना है, और वैसे भी ये देखिए लेवल, ये वाले दो ये तीन दिन मार्केट यहीं पे क्लोज हुई है 18,248, मतलब 18,250 के ऊपर अगर ये सस्टेन होती है तो 18,000 की कॉल लेनी है 18,250 के ऊपर, और उसके बाद जो टारगेट होगा 18,283, 18,309, और यहाँ पे वैसे भी 20 एम है, तो यहाँ पर आपने अपना प्रॉफिट इस एरिया में बुक कर लें। तो ये था ऊपर का, नीचे का मैंने आपको बता ही दिया है कि कहाँ कहाँ आपने कॉल और पुट बाय करनी है। पुट एक बार फिर क्लियर कर देता हूँ कि अगर सत्रह नौ सौ सताईस दोबारा आपको टूटता हुआ नजर आता है कि ये टूट रहा है और इसके नीचे पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होती हैं, तो यहाँ पे पुट ले लेना और स्टॉप लॉस आपका सत्रह नौ सौ अस्सी वापस होगा, ये होगा आपका। और नीचे टारगेट क्या मिलेगा आपको वापस हंड्रेड एम, तो हंड्रेड एम को आपने वापस बाय करना है, ध्यान रखना सत्रह आठ सौ की कॉल और स्टॉप लॉस वहीं दोबारा जो आज का लो था 17,775, एग्जैक्टली जो लेवल मैंने यहाँ पे लगाया भी हुआ था, तो एग्जैक्टली वही स्टॉप लॉस हुआ और होगा आपका। और ऊपर के फिर वापस ये, ये वाले सारे टारगेट होंगे seventeen thousand nine twenty seven, nine sixty, nine eighty, eighteen thousand twenty, eighteen thousand forty four, और ये ऊपर वाले भी कौन कौन से, ये वाला 18,096, ये आपके सारे टारगेट होंगे। और पुट आपने तभी लेनी है अगर 17,755 टूटे। अब आप कहेंगे आप मैं आ, <laughs> मैं आपको डरा रहा हूँ, नहीं, वैसे मैं फॉर्मेलिटी से एक आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपको पता होगी ऊपर नीचे कौन कौन से लेवल है। तो सत्रह सात सौ पचपन अगर टूटे तो फिर आपने पुट ले लेनी है इसके नीचे, और स्टॉप लॉस रखना है आपने 17,840, मतलब यहीं पे 100 एम आपका फिर एस एल का काम करेगा इसके नीचे ऊपर। और नीचे जो टारगेट होगा 17,654 और 17,589 और नीचे 17,520, 500 और 440 के लेवल आपके रहेंगे। तो ये था निफ्टी का कंप्लीट ट्रेड सेटअप। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।